नमस्कार स्वागत आप सभी का आप देख रहें पूलिस की आबाज और मैं हूँ आपके साथ शालेनी पार्टा पिलेटे की शुर्वाद करेंगे इस वक्त की बड़ी खबर किसे फरुकाबाद पहुंचे सपा सुप्रीमोवा पूर मुख्य मंतरी अखिलेश यादब पत्रकार वारता में भाजबा सरकारों पर बोला तीखा हमला कि एक तरफ हम गरतंत्र दिवस मानाने जा रहे हैं और दूसरी तरफ हमारे किसान सडकों पर पड़े हैं गरतंत्र दिवस का इतना अच्छा अफसर है कि भारतिय जनता पार्टी सरकार को किसानों की पात्मान लेनी चाहिए और तीनों काले कानून खत्म करके जो किसान जा रहे हैं वहीं MSP मिलने वाला कानून आगे वाले शर्तर में पेश कर दे भाजपा सरकार ने किसानों की आय दोगुनी करने की बात कही लेकिन आज किसान बरबाद हो गया डीजल पैट्रॉल साहिद जरूरत की सबी चीजे देश में महंगी हो गई है भारतिय जनता पार्टी पहले देश में खत्रा बताती है कि भारत को खत्रा पाकिस्तान से है भारत को खत्रा अन्य मुलकों से है कैसा समय आ गया है कि भारतिय जनता पार्टी की सरकार को अब किसानों की ट्रेक्टर ट्रॉली से खत्रा है किसान यदि ट्रेक्टर ट्रॉली से डीजल भरवाने जाना चाहे तो पुलिस पकड़ने के लिए बैठी है तो खत्रा दूसरे देशों से है कि हमारे किसानों से हिंदुस्तान को यदि कोई बनाने वाला है तो वह है किसान प्रधानी के चुनाव के सवाल पर कहा कि उनमें पार्टी इंडिफेंड नहीं करती है और चुनाव घोशित होते ही ने ने ले लेंगे 2022 का विधान सवाचुनाव में 350 सीटों से ज्यादा हम जीतेंगे अखिलेश यादब बुलंदेल खंड से लेकर नैपाल से लगे हुए जिलों में धूम कर आया हूँ भाजबास सरकार की विरुद लोगों में नाराज की है अन्या पार्टियों से समझोते के सवाल पर कहा कि किसी से समझोता नहीं करेंगे छोटे दलों के लिए दर्वाजे खुले हैं अखिलेश यादब चाचा से समझोते के सवाल पर खुलकलना बोलते हुए कहा छोटी पार्टियों के लिए रास्ते खुले हैं वहीं कस्बा कंपिल को महाभारत कालीन हुई घटनाओं से जुड़ा हुआ बताया कहा कि भगवान श्री कृष्ण यहां आये थे यहां पर स्वैमवर हुआ उन्ह तो सबसे पहले तो यह है 26 जनवरी पूरा देश गर्थन दिवस मनाने जा रहा है और आज के दिन जब पूरा देश गर्थन की तयारी कर रहा है और किसान हमारे जब आंदोलन कर रहे हैं तो सरकार की जिम्मिदारी बनती है कि सम्विदान हमें अधिकार देता है सम्विदा ये इतना अच्छा अफसर है कि भारती जनता पार्टी को किसानों की बात मालने नीची है और तीनों काले कानूनों को खतम करकर के जो किसान चाहते हैं MSP मिलने वाला कानून देश में कैसे आए उसको आने वाले सत्र में पेश कर दें भारती जनता पार्टी को ये जवाब देना चाहिए किसान को ये वही लोग हैं भारती जनता पार्टी के लोग जिन्हों ने कहा कि हम आए दोगुनी कर देंगे आये दोगुनी तो हुई नहीं किसान बरबाद हो गया धान की क्या कीमत मिली इधर सरसों खेत में तयार है क्या कीमत मिल पाईगी और जितनी भी जरूरत की चीज़े थी आज सब महंगी हो रही है डीजल महंगा पेट्रॉल महंगा और ऐसा हो सकता है पहले तो देश में खत्र भारती जंदापार्टी की सरकार है उस देटर ट्रॉली से खत्रा हो गया कि आज ट्रेक्टर वाले अगर जाएं तो डीजल नहीं भरवा सकते ट्रॉली लेकर के जाना चाहें तो पुलिस तयार बैठी है उनके लिए पकड़ने के लिए तो खत्रा दूसरे देशों से है कि ह हमारे किसान से है और याद रखिए इस हिंदुस्तान को भारत को बनाने वाला कोई है तो वो किसान है हिंदुस्तान को बनाया है किसानों ने और किसानों का ही हिंदुस्तान है भारती जंदापार्टी को सभी कानून बापस लेने चाहिए और किसानों के हित्में फैसले होन क्योंकि आप कैमपिल के बहुत अच्छे पतकार हैं तो प्रधानी का चुनाओ और इस तरह के चुनाओ वो अपने उनके ग्राम के चित्रा होते हैं उसमें पार्टी इंडिफेंडी करती है जहां तक सवाल पार्टी के नेड़ है हम बहुत चल्दी जब चुनाओ गोसित हो ज उसमें ये है कि समाजवादी पार्टी अकेले सरकार बनाने जा रही है और जिस तरह जनता में नाराजगी अभाती जनता पार्टी के खिलाफ तीन सो पचास से ज़्यादा सीट समाजवादी पार्टी जीतेगी मैं पिछले कई जिलों में होकर के आया हूँ बुंदेल है और ऐसी जगे पर सम्मेलन हो रहा है तो मैं समस्ता हूँ कारिकरता जब उठेंगे हटेंगे यहां से तो संकल्व लेकर कि यही निकलेंगे ना केबल फरकाबाद में बलकि कन्नों जो आज पास के सभी जिलों में समाजवादी पार्टी जीतेगी और जैसा मैंने पहले ख अगर जूंट पर भारती जनता पार्टी 324 सीटे जी सकती है तो अपना समाजवादी विकास समाजवादी विशाधारा समाजवादी फैसलों को लेकर करके जाएंगे तो समाजवादी पार्टी 333 सीटे जीतेगे सब दिखाई दे रहे हैं नौजमान और गरीब दिखाई दे रहे हैं यह सब सरकार बनाने जा रहे हैं मैं कितनी बार बोलूँ आप भी जानते वह बाते हैं सब छोटे दलों के लिए रास्ता खुला हुआ है मुझे मुखा मिलाईभी तेर्में दिर्षन करने का मंदर में गया जहन धरमका बहुत भी प्राचीन मंदर है उनके परिवार के लोगों से मिलने का मुखा मिला उन्हें याद दिलाया कि कभी नेता जी लिए अख्या आहां तो और नेता जी भी जूदा लेकर के निखले महावारत काल के जो तमाम चीजें हुई है वो आसपास यही हुई है मैंने इस लॉकडाउन के समय पर एक बहुत अच्छी किताब पड़ी थी तो किश्भगवान की जो जर्णी है और जो किश्भगवान ने महावारत में कहां कहां गए हैं क्या-क्या धटनाएं हुई हैं उन सब का बहुत शांदा वर्डन किया है एक इस स्थान के बारे में भी कहा गया कि भगवान श्री किस्ट ने आये थी और यहां पर स्वेंबर हुआ और सब चीज़े रही हैं तो वह इतिहास हमने खोया है लेकिन समाजवादी पार्टी को जब भी मौका मिलेगा इन तमाम एतिहासिक और पौराणिक जगहों का पुराना सरूप बापिस लाने का काम समाजवादी लोग करेंगे